दोस्तों को सुलों, वर्ड बैंक के सदर डेवर्ड मालपस ने कहा कि 20-23 का वरस किसाद बुजारी का साल साबत होगा, दुनिया की मौशियत का बहरान बढ़ेगा, उन्हों ने बताया कि इसकी बड़ी वज़ा जंग है और दाशत गर्दी है, लेकर इसकी बनियाद देखी जए, तो असल बनियाद कार्परेशनों की हकूमत है, अजारादारी है, कार्परेट सिस्टम है, पाकिस्टान में कार्परेट हकूमत काइम हुई, 9 एपरेल को, रेजिम चेंज की नतीजे में, तेरा सियासी कंपनियों ने पाकिस्टान में अपनी हकूमत काइम की, इस तरह से पाकिस्टान पर कार्परेट हकूमत का क्याम हुआ, जिसके बाद पाकिस्टान का मवाशी सियासी बहरान मजीद बढ़ गया, मवाशी पैदावार जवाल का शकार हो, अब पाकिस्टान के कौमी ख़दाने में चार शारिया पांच अरब डालर बाकी रह गये हैं, ये ख़बर है और मजीद वसायल से कुछ आने की तुवक्को भी नहीं है, पाकिस्टान ने इस वरस में तीस अरब डालर की किस कर्दों की किस वापस करनी हैं, ये पैसे हमारे पास नहीं हैं। लहाज़ा बाद लोगों का कहना है कि पाकिस्टान डिफाल्ट कर चुका है, जब कि दूसरी लोगों का हकूमत का मौकफ ये है कि नहीं अभी कनारे पर खड़ा है, खत्रा मौजूद है, मगर पाकिस्टान डिफाल्ट नहीं हुआ, अल्ला ना करे खुदान खास्ता, पाकिस्टान डिफाल्ट से बाद जब, 22 में जून जुलाई की बार्षे मामूल से ज्यादा हुई, सलाब आ गया, मौलोचसान और से ज्यादा मतासर हुए, और तीन क्रोज लोग बेगार हो गए, उनकी जहांपडियां पानी में बैग गई गई, और कुछ अलाके जो हैं, बड़े अलाके जो हैं, वो जेरे आब आ गई, अब पाकिस्टान की हकूमत, दुनिया वहर से, ये अपील कर रही है के स्लामतासरीर की वहाली के लिए, हमें करजे की जरूरत है, पानी वहां खड़ा है, हमने पानी नकालना है, इसलिए पानी नकालने के लिए, दुनिया हमारी मदद करे, पाकिस्टान की हकूमत ने, स्लामतासरीर की वहाली के लिए, तीस अरब डालर का अंदाज़ा लगाया, और उनों ने, वजीर आजम और वजीर खारजा ने, मुफले मुलकों के, दोस्त मुलकों के दारे किये, लेकिन बात बनी नहीं, उसके बाद, क्लाइमेट चेंज कांफरंस, जो शर्मल शेक में हुई, वहां हमारा एक बड़ा वाफद गया, वहां हमारे पजीर आजम ने, तीस अरब डालर, मतासरिन की वहाली के लिए, मांगे, कर्ज की सुरत में, किसी सुरत में, लेकिन वहां से भी खाली हाथ ही, लाटना पड़ा, बेलाखर पाकिस्तान के लिए, एक ही रास्ता बचा, पाकिस्तान यूवर्नों में पहँचा, और वहां जाकर, सेक्टरी जनरल, युनाइटल नेशन्स, अन्तौनियों गुतेरस के दर्वाजे पर दस्तक दी, और उसे अपने परेशानियों से अगा किया, अब पाकिस्तान यूवर्नों में चला गया, खर्जा लेने के लिए, खरात लेने के लिए, ताके वह अपने, मतासरीन को बहाल कर सके, और खड़ा पानी नकालने का कोई इंतजाम कर सके, अन्तानियों अच्छे आदमी हैं, भले आदमी हैं, वो शेखल, शर्मल शेख में भी आये थे, पाकिस्तान में भी आये थे, उन्होंने अपील की, लेकन किसी तरफ से कोई, उनकी अपील, फाइदा मान, थाबत ना हुई, और कहीं से थोड़ा बहुत मिला, मगर वो बहुत ही नकाफी रहा, अन्तानियों से गजार शेखी गई, कि आप दुनिया से, कर्जा और खारात, लेकर हमारी जरूरियात पूरिक करें, ताकि हम अपने लोगों को, जहांपडिया बना कर दे सकें, जो वो सलाब में बैगी हैं, अन्तानियों पुर्टगाल के शेरी हैं, सियास्तदान हैं, वो पुर्टगाल के वजीर आज़ंग रहे हैं, और बीस सत्रा में वो युवान के, सेक्टि जनरल मंतख शेब हो हुए, उनके सामने भी, हमने तीस अरब डालर का विल रखा, उन्होंने बताया, कि ये विल तो डबल है, असल में सोला अरब डालर, अगर खर्श किये जाएं, तो मतासरीन की वहाली हो सकती है, इस पर भी उन्होंने कहा, कि आठ अरब डालर का वोज आप उठाएं, बंदों बस आप करें, और आठ अरब डालर, दुनिया से, मांगते हैं, और आपको, देने की कोशिश करते हैं, पाकिसान ने, कहा कि ठीक है, आप हमें, आठ अरब डालर ले दे दे, इसके बाद, अन्तॉनियों ने ये भी बताया, कि आप आई-अमेफ की शरायत भी, कबूल कर लें, क्योंकि, उसके बगार, आपको आई-अमेफ से, करदा, मुश्कल है, अन्तॉनियों को तैरस ने, अपील की, इस्तमाम किया, और, जिन्वा में, पाकिस्तान के लिए, कांफरंस, बुलाई, इस कांफरंस में, बलाने में, बनियादी करदार, और अहम करदार, अन्तानियों गुतारस का है, अन्तानियों खुद भी वहाँ पहुंचे, वो स्टेज पर वैठे और लोगों से, अपील की, पाकिस्तान को वहाँ, ना अरब, डालर के करदे, और खराद, मिलने के, वादे मिल गए, पाकिस्तान का वी आईपी वफद, पूरे जहाज में, कांफर्स में, शिर्कत के लिए पहँचा था, महेंगे होटलों में ठहरा, कीमती गाडियों में सफर किया, और लशपश, वी आईपी, वफद को, जिसने देखा, उसने यही समझा के, शाहद ये, पाकिस्तान को, बहुत अच्छी खारात देने के लिए, आया हुआ कोई वफद है, वजिर आजम ने रपोर्ट पेश की, बड़ी दर्दमंदी के साथ, अपील की, अंतानियों ने भी अपील की, पाकिस्तान के लिए, ना और अबना लर्का, अंतजाम हुआ, जिसमे खारात, और कर्जे, दोना शामल है, ये कर्जे और खारात, पाकिस्तान को, आइदा तीन बरसों में, मिल सकते हैं, खारात बड़ी नहीं थी, कोई 40 करोड के क्रीब थी, और देने वालों में, यारप था, अमरीका था, चीन था, जर्मनी था, जपान था, फ्रांस था, फ्रांस के सदर, मेकरण ने, एक करोड रुप्या, खरात, अपनी जेब से, जाती जेब से, दिया, थैंक यू, उसके बाद, पाकिस्टान का, वफद, जहाज, दुबाई में, उतरा, दुबाई, खुबसर्द शेयर है, अच्छा, शापिंक सेंटर है, और खबर ये है के, जो अरकान थे वाफद में, उनके आसासे भी, दुबाई में है, यहाँ एक दिल्चस्प, सूर्थे हाल सामने आती है, ये नौ का हिंसा है, नौ अप्रिल को, रिजिम चेंज हुआ, नौ जनवरी को, कांफर्स हुई, और, नौ अरब के, नौ अरब डालर के, हमें कर्दा और, खरात मिली, फादा मिला, तसली मिली, पैसे भी, उमीद है मिल जाएंगे, वहाँ जो नकद मिला, वो शर्मिदगी थी, यूएनो में, जब जाएंगे, तो यूएनो हमें देखेगी, और ये कहेगी, या समझेगी, कि ये पाकिस्तान के, हकमरान हैं, वो पाकिस्तान जो अब, हरात पे चलता है, दुनिया भार में, पाकिस्ताने, शर्म से, सर्जुक आएंगे, दूसरे लोग सामने, जब वो बताएंगे, कि पाकिस्तान अब, खरात मागता है, नौ का हिंसा जल्चा से पहले लेकन उसे पहले हमें अंतानियों उतारिस का शुक्री आदा करना चाहिए जिन्होंने पाकिस्तान के लिए इस खराती आलमी खराती कन्फरंस का इस्तमाम किया नौ का हिंसा हमें देखना चाहिए हमें हमारे नजूनियों को कि इसक से इससे पाकिस्तान का क्या जाचा बनता है क्या आइदा भी पाकिस्तान गैबी इमदाद से चलेगा जैसा के हमारे वजिर आजम ने कहा कि पाकिस्तान को गैबी इमदाद मिल गई है सुक्रिया